नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि देवगुरु बृहस्पति वक्री होने जा रहे हैं। 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 तक वो अपनी गति को परिवर्तित कर देंगे और वक्री गति से चलेंगे। अभी वो वृषभ राशि में विराजमान है। तो ग्रह की गति परिवर्तन से उसके परिणाम भी बदल जाते हैं। चलिए जानते हैं विस्तार से कि उनके इस वक्र गति के कारण आपकी लाइफ में क्या प्रभाव पड़ेगा, लक्ष्मी नारायण राजयोग का कितना आपको साथ मिलेगा। देखिए, देवगुरु बृहस्पति जो हैं, विष्णु स्वरूप जो है, विष्णु भगवान को भी गुरु कहा गया है और बृहस्पति को देवगुरु कहते हैं। अब बृहस्पति हमें ज्ञान देते हैं। बृहस्पति की दो राशियां हैं, धनु राशि और मीन राशि। धनु राशि बृहस्पति की सकारात्मक राशि है और मीन राशि नकारात्मक, यानी बृहस्पति ज़्यादा शुभ फल धनु राशि को देते हैं और मीन राशि में थोड़ा कम। लेकिन हम देवगुरु की बात कर रहे हैं। देवगुरु के पास तीन दृष्टियां होती है। गुरु जहां पर देखते हैं उस जगह को रोशन कर देते हैं, धन वर्षा करते हैं, भला करते हैं, लेकिन जहां बैठते हैं वहां पर परेशानी है। देखिए, महर्षि पराशर कहते हैं कि बृहस्पति कुंडली के सवा लाख दोषों को दूर कर सकता है, अकेला बृहस्पति। जब इतने दैव योग से संपन्न देवगुरु वक्र अवस्था में जाएंगे, अभी वृषभ राशि में विराजमान है, और तब आपकी लाइफ में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति कुबेर योग भी बना रहे हैं, धन के लिए बहुत अच्छा है। तो मिथुन राशि वालों, देवगुरु बृहस्पति का वक्री अवस्था में आना आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा, क्योंकि इस समय देखिए, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप जो अभी तक प्रयास कर रहे थे उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरा, इस पीरियड में आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आएंगे। खासकर जो लोग जॉब करते हैं उनको विशेष लाभ मिलेगा। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो जॉब मिलने की प्रबल संभावना भी बनेगी। लंबे समय से अटका हुआ धन वापस आएगा और भविष्य को लेकर कोई बड़ा फैसला लेना चाहते हैं तो इस पीरियड में ले सकते हैं। खासकर जो व्यापारी भाई हैं उनको भी लाभ होगा, लेकिन आपको आशावादी होना होगा, सकारात्मक सोच रखना होगा, तब जाकर इस समय का आपको विशेष फायदा मिलेगा। यानी कि जीवन में गुरु के वक्री होने से शुभ प्रभाव बढ़ेगा। आपने अपने जो एम रखे हैं कि मुझे ये करना है, लक्ष्य बनाकर रखा है, वो आपका सपना पूरा होगा।
सकारात्मकता जीवन में बढ़ाने वाला वक्त है और अपनी सोच में भी सकारात्मकता लाइए। अचानक से फंसा हुआ रुका हुआ धन आएगा। नौकरी करते हैं, अच्छे काम के अवसर मिलेंगे और इसमें तत्कालिक लाभ के चक्कर में मत पड़िएगा। खासकर जो भी व्यवसायी भाई हैं, अपने काम पर फोकस रखिए, नहीं तो आपका मन भटक सकता है और इसी भटकाव से आपको बचने की आवश्यकता है। देखिए, आपके लिए देवगुरु बृहस्पति की उल्टी चाल हर क्षेत्र में सफलता दिलाएगा, भाग्य का साथ दिलवाएगा, नए स्रोत से पैसा आएगा, मान सम्मान बढ़ेगा, आपकी हर जगह काम की तारीफ होगी, घर में सुख शांति रहेगा और अगर किसी को पैसा वापस आपने उधार दिया है वो वापस मिल सकता है। देखिए, गुरु के वक्री होने से आपको शुभ परिणाम जरूर मिलेंगे, क्योंकि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहेंगे और आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। इस समय कोई भी निर्णय लेते समय व्यवहारिक होकर चलिएगा और पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़िए। वैसे तुरंत लाभ पाने की लालसा ना करें और अपने काम पर ज़्यादा फोकस बनाए रखेंगे तो आपके लिए अति शुभ रहेगा। वहीं दूसरी तरफ मिथुन राशि, बृहस्पति आपके बारहवें घर से गोचर कर रहे हैं, विदेश भाव में है, खर्च का भाव है, धर्म का भाव है, ज्ञान का भाव है और बृहस्पति भी इन्हीं चीज़ों को दिखाते हैं। तो बृहस्पति आपके कर्म भाव के स्वामी हैं और बारहवें खर्च के घर में बैठे हैं, तो कर्म के मामलों में थोड़ी तकलीफें हो सकती है और इस समय आपको बहुत प्रयास करना पड़ सकता है हर काम के लिए। घबराइए मत, आप थोड़ा सा उपाय भी कीजिएगा और प्रयास तो करना ही है, क्योंकि बृहस्पति जो आपके कर्म भाव के स्वामी हैं, वक्री हो रहे हैं, बारहवें घर में जा रहे हैं, जो ज्ञान मोक्ष का घर है। हालाँकि इस समय आप समाज की मदद के लिए भी आप अगर काम करना चाहते हैं तो बैलेंस बनाकर चलिएगा, तब जाकर आपको रिजल्ट मिलेगा। और अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, ये समय बढ़िया है, घर छोड़ने में बृहस्पति आपकी मदद करेगा और विवाह के लिए भी वक्त यहाँ पर आपके लिए जैसे आपके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि बृहस्पति आप लोगों के सप्तम भाव के मालिक हैं, बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं, वक्री अवस्था में भी है, तो विवाह की अगर तारीख सेट भी हो गई है तो हो सकता है थोड़ा आगे बढ़ाना पड़े, इसके लिए आप तैयार रहिएगा। और जो बृहस्पति की दृष्टि है, सप्तम भाव के जो स्वामी हैं उनकी दृष्टि जब जाएगी छठे भाव पर, तो थोड़ा आपसी संबंधों में जीवन साथी के साथ कहीं मनमुटाव ना हो जाए, पुरानी कोई स्वास्थ्य की समस्या परेशान ना करे, कोई कर्जा वगैरह है, कोई झगड़ा झमेला है तो ये परेशान ना करे, इसका ध्यान रखिएगा, क्योंकि आठवें घर पर दृष्टि से इन सब चीज़ों को लिए आपको तैयार रहना होगा। अब यहाँ पर देखिए, आप किसी का भला भी करना चाहेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको उपाय करके ही चलना चाहिए, क्योंकि आपके लिए एवरेज ये समय फल देगा। क्या करेंगे? ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः जप करें या फिर रोज भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें तो कल्याण होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। प्लीज लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।